असलाव अलेकूम मैं हो नाजी मा और आप देखे रे नाजी मस्कीचन अल्ला बढ़कत दे आपके खाने में आपके रिक्स में आपके जाइके में तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों तो आज मैं आपके लिए लेकी आई हूँ चिकन ब्रोस की रेसिपी चिकन ब्रोस में खास बास क्या होती है ये अंदर से बहुत जूसी होता है इसके अंदर बहुत मौस्चर होता है बिल्कुल मक्खन मलाई की तरह ये अंदर से होता है और इसकी कोटिन भी बहुत special और टेस्टी होती है तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते है रेसिपी स्टार्ट करने से पहला जिसने भी मेरे चैनल क मेरी चैनल को सब्सक्रêब किया जिए लाइक किजी और सेट की ज़ीए वलिए सबसे फिर लो हम को मैरीनेट करेंगे हैं तो यहां पर मैंunes लिध में रेखर में सोग के इसे लग में फ़र पानीनेर शोग करके 175 ल्यायर grown और चारब पानी तोğ मैंने 1 한번 बोलबुष मेरी रडचीली पॉड़र, घजば लोल ऑफ कंदी आड़ के बाद I need you pojaw चिकन मसाला पॉड़रर हैं लोल मैंने 1 AO अच्कीला पॉड़र, घकारयब दस खेटित। यहां पर मैंने लिए हूँ 1 tablespoon soya sauce, 1 tablespoon red chili sauce, फिर इसके बाद मैंने according के हिसाब से आपलोग salt एड़ करना है, मैंने अपने हिसाब से salt एड़ करी हूँ, और मैंने half teaspoon baking soda एड़ करी हूँ, baking soda एड़ करने से, थोड़ा chicken जो है उसका softness होता है, और यहां पर मैंने half lemon juice भी एड़ करी करना है आप लोगो भी एड़ कर लग रहा है तो मैंक से फुटा पानी ऑड़ करने वाली हूँ वन tablespoon पानी आड़ करूँगी मैं इसमें जाधा पानी आड़ करना एक करना है तो यहां पर मैं ने टेबल स्पून पानी आड़ करी हूँ, पानी आड़ करने के बाद इसे mix करे सब्सक्राइब दो प्रौ जाया है जारे चिकन को अच्छी तरह से तरह से इसका पैस बनाई हूं पीर बना ने के बाद जाए न निहाँ पर सूली हुआ पर मैं लिए लिए चिकन को इसमें अच्छी तरह से इसकी कोटिंग करना तो आप भी इस तरह से अच्छी तरह से कट लगाना फीर बाकी के जो चिकन हैं उनसब को मैं मसाल लगा के फिर आप लोगों को बताती हूं ताकि जो छीकन में मेरीनेट करके रखती हूँ अब ही से हमें मैं रैस देना है 1-3 के लिए है तो डू घू कई तरह से अच्छी से मिक्स हो गाया अभी हम क्या करेंगी है अभी हें एक ट्रे प्रे लेंու exotic के अंदर हम मैदा, तो मैं आपने साब से मैदा आट करती हूं. आपने हिसाब से एड करना जएसे आपके छिकन में कोटिंग करेंगे। इसके हिसाब भी मैदा लेगा, तो मैदे में आट के रहे थी, वन टीश्पून रेच चिली पोडर और सौल आट करी थी और हाफ टीश्पून चिली प्रेक्स और घाट स्पून है औरी के पाला कांष्छा से के पाईaż मीड़ मीड़ार एक पीसर पाणी करना है। टाकि अच्छा लगे लुग भी अभी देखा बुखे इस तरह से हमें कोट करना है और हाथ के Storage धिश् ladies कומश करते जाना है देखे अभी एक बार आफ ले बने के बा पर पाने में क्वेड़ हूं यह पानी में डिप करने के बाद फिर से अगेन हमें इस तरह से मेदे की कोटिंग करना है तो ठीक है तो मैं आप लोगों को फिर यह सब करके दिखाती हूं देखें इन साड़े चिकन को मैंने अच्छे से इसकी कोटिंग करके रेडी करे हूं यहाँ पर मैंने ओयल ली हूं जय काष्षण स्वाण धर सब्सक्राइब 스ट करके जङाने अर दरग्पे . आप लोग धिश्ची जल जाएंगा तो फीर नदर से कच्छा भयर रहेंगा और अच्छे से कोटिंग इसमोरे नहें घर लियु था कुजकार चलिभाश मैंने करना है तकि यह जो medium to low flame पे हम फ्राइब करेंगे ना तो जो अंदर से जो इसकी चिकन का जो जो पैस पने नो अच्छे से कोख ऊजाए और उट तो आप लोग भी तो यह जल जाएंगा तो फिर अंदर से कच्छा भी रहेंगा और अच्छे से कोक नहींगा देखिए इतना अच्छा से क्रिस्पी फ्राइब हुआ है देखिए इसका फाइनल लुक मैंने इसे फ्रेंच फ्राइब के साथ और टमेटो सार्स के साथ मैंने इसे सर्फ किया है आप लोग चाहिए तो मयूनिस का साथ भी आप लोग इंजय कर सकते और फिर में आप मिलती हुए एक अच्छी नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए ल तक कर सकते हैं